नमस्कार साथियों किशोर कुमार आप पहले हसते थे का एक बड़ा मशूर गाना था चिंगारी कोई भढ़के तो सावन उसे बुझाए और सावन जो आग लगाए तो उसे कौन बुझाए देश की सबसे बड़ी जाँच एजेंसी ठीक उसी तरहें का सावन हो गई सिर्फ विपक्षी दलों पर बरस्ती और जिन अधिकारियों पर प्रष्टाचार रोकने की जिम्मेदारी है वो खुद रंगे हाथों रिश्वत लेते वे पकड़ लिये जाते मेरे राज्ये में हुआ कल हुआ राजिस्थान में E.D. के दो अधिकारी नवल किशोर और बाबुला पंधरा लाख रुपे क्यों ले रहे थे चिट फंड का कोई मामला था उसको रफादफा करने के लिए उन्होंने पंधरा लाख की रिश्वत रंगे हाथों ली और एंटी करॉप्शन ब्यूरों ने उन्हें गिरफतार करने अब ये पंधरा लाख चीज ये ऐसा अजीब सी पनौती है ये पंधरा लाख जिसने पंधरा लाख को गंभीरता से ले लिया सीरस्ती ले लिया वो डूबा अब विचारे ये दो अधिकारियों ने भी 15 लाख और मान लो हमारे मोदी जी ने 15 लाख सच में दे दिये होते लोगों के खातों में तो ये हमारे जो नवल किशोर जी हैं और बाबुलाल जी हैं शायद नहीं फस्ते कल बच जाते पंदरा लाग की पनोती का क्या करें बताईए अब आप सोचिए कि ये छोटे लेवल के अधिकारी है इनका रेट लिस्ट देखिए पंदरा लाग तो इनसे उपर क्या द्याम होगा और उसके भी उपर जिसके हाथ में ED का रिमोट कंट्रोल है उसका क्या रेट होगा कहीं न कहीं तो रिमोट है ना ED का हमें भी मालूम है कहा है आपको भी मालूम है कहा है तो रेट लिस्ट क्या है ED की ये सारजनिक करना चीए उन्हें किसा पंदरा लाग ये लेते हैं पच्छिस ये लेते हैं और उपर जो और लोग बैठे हैं जिनका मैं नाम नहीं लूँगा, वो कितने लेते होंगे, हम लोग सब पॉलिटिकल पार्टीज अपने स्टार प्रचारकों का की एक लिस्ट जारी करते हैं चुनाव से पहले, हमारे स्टार प्रचारक और बीजेपी के सरकार प्रचारक, एडी, सीबी, इंकम टैक्स, आई, ये सब इनके सरकार प्रचारक, एन सीबी सब ये तमाम जो इनको टार्गेट दे दिया जाते हैं, चुनाव आ गया है, ये लिस्ट है, इन में से किसको आप डरा धमका के भाजपा में शामिल करवा सकते हो, नहीं होते तो फिर इनको निप्टाओ, ये एक टूल किट है, मैं इसको गुजरात मॉडल नहीं क का अपना टूल किट है, हम हमेशा, कॉंग्रेस पार्टी हमेशा, जाच एजेंसियों को हम चाहते हैं, वो शक्तिशाली रहें, वो निर्भीक रहें, वो किसी के कंट्रोल में रहकर काम न करें, स्वायत रहें, ऑटॉनमस रहें, जिसको कहते हैं अंग्रेजी में, आप इन किसी को मजबूत कीजिए, मजबूर मत कीजिए, हमारी आप से सिर्फ यही शिकायत, they are not your frontline warriors, ED, CBI, Income Tax, ये कोई आपके frontline warriors नहीं हैं, मोदी जी, कि पहले ये जाते हैं, फिर आप नडड़ा जी को भेज देते हो, लिस्ट कि ये 5-6 लोग काबू आ गए, इनको आप ले लीजी बाज़ापा में, ये क्या तरीका बना रखा है आपने रादनेती, 95% से ज़्यादा ED case अगर विपक्ष के नेताओं पर होता है, तो सब कुछ सामने हैं आपके, मैं विनीच जी को भी request करूँगा, कि हम एक directory release करें अब, address हो उस में, phone number हो उस में, किसके, नारायन राने के, अजीत पवार के, शायद ED के पास, ये address और phone number अब नहीं है, हम दे देते हैं, क्यों नहीं जाते हैं आप आप, क्या हो गया, साहब से इशारा नहीं हुआ, कुल्दी बिश्णोई क्या क्यों नहीं जाते हैं, आजीत पवार को भूल गया आप, सुवेंदु अधिकारी को भूल गया आप, ये selective memory loss क्यों है ED में, हिमन्ता विश्वा सर्वा हमारे प्रिया, उनको तो भिलकुल ही भूल गये, उनका नाम कहां कहां था, सबको मालूम है, वाइट पेपर यही भाजपा निकालती थी, कहां है वाइट पेपर, कहां ED, हखीकत ये है, कि इस सबका एक common जवाब है, जो जो नाम मैंने आपके सामने लिये, कि जब इनके भ्रष्टाचार के खीचड में कमल खिल जाता है ना, तो ED को आप करप्शन की महक आनी बंध हो जाती है, सुवेंदू अधिकारी के यहां, हिमन्ता विश्वा सर्मा के यहां, नारायन राने के यहां, अजीत पवार के यहां, इन सब अब ये कीचड में धुलकर साफ हो गए, बताएए कोई कीचड में धुलकर साफ होता है, होत अब राजिस्थान में आए हो तो जवाब तो मिलेगा, कल मिल गया, सुना रात को, यहां बड़े साहब ने कोई मीटिंग भी रखी थी, सुना है, पता नहीं, आप लोग जादा जानते हैं, अमर्जेंसी मीटिंग थी, कि जो हमारे फ्रेंट लाइन वारियर्स हैं, उनको असली एजन्सी से कैसे बचाए, एंटी करप्शन प्यूरो अपना काम कर रहा है, उसने बिलकुल निर्भीकता से अपना काम किया, इनको पकड़ लिया, धर लिया 15 लाख में, लेते वे, एक ये गंभीर खत्रा है देश क अपना काम कर रहा है, इसा खत्रा है कि जो स्वायत संस्थाए होनी चाहिए, उनको ये रौंद रहे है, बरबाद कर रहे है, अब मजाख हो गया एईटी का, पहले अडोस पडोस में कोई एडी में काम करता था, उनके बच्चे बड़े गर्व से कहते हैं, मेरे पिताजी एडी में है, आप बिचारे शर्माते हैं बोलते हैं, ये हालत बना दिए इन एजनसीज की मोदी जी, थोड़े दिनों में भाजपा, बोलते वे लोगों को शर अडोन कर रही हूं, और उसके अलावा आपके एक मंत्री है, महेश योशी, उनके OSD के यहाँ भी ED की एक बार फिर से कारवाई हुई है, पहले भी हो चुकी है, तो उस कारवाई को आप किस तरह देखते हैं सर? जैसा मैंने आपको कहा, पांच राजियों में चुनाव हैं, दो में कॉंग्रेस है, इन पांच राजियों को भी चली अलग कर भी, हिमाचल में थोड़े वक्त पहले ही चुनाव हुए थे, गुजरात में हुए थे, आपने देखा कि ED, गुजरात के किसी मंत्री के यहाँ, रेट डालने गई हुए, रूलिंग पार्टी, पिछले 20-25 सालों से, 27 सालों से रूलिंग पार्टी, नहीं गई, क्यों नहीं गई, हिमाचल में भारती जनता पार्टी की सरकार थी, अभी हाल ही तक, चुनाव थे, समझ में आता है, एक चली चुनाव में ही सक्रिय होती है, एजेंसी, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, क्यों नहीं हुआ हिमाचल में भी है, सब कुछ सामने है, जहां कॉंग्रेस का शासन है, जहां गैर भाजपा का शासन है, और वो पार्टी इनके काबू नहीं आ रही, वहां ये लोग रेट डालने, अपने फ्रंट लाइन इसको बेज देते हैं, डराने दमगाने, उनको जो सलाहलग वकील ने दी होगी, उन्होंने वोट किया होगा, उसमें मैं प्रतिक्रिया क्यों दूँ, ना तो मैं वकील हूँ उनका, आपने मास्क पहना हुआ है, सार पॉलिशन बहुत जादा है, एक वेशन उस पर भी है, यहां पर आ रहे हैं, उनकी भी चेकिंग होने चाहिए, क्योंकि बीजेपी जो है, वो पैसा बेज रही है, स्पेशल फ्लाइट से, कुछ भी संभव है इस शासन में, कुछ भी संभव है, जो हमको लगता था कि हिंदी पिक्चरों में या दक्षिन भारत की पिक्चरों में देख के हम अचंभित हो जाते थे कि एक पिक्चरें अजीब सी बना रहे हैं, यह समाज में कभी होता है, लेकिन यह होने लग गया है, यह हो रहा है, तो जो बगेल साहब ने आरोप लगाया है, इसकी जांच तुरंथ होनी चाहिए, हवाईजाच क्यों नहीं चेक होते जि शीला जी के साथ हम किसी प्रचार में बिहार के चुनाव में गए 10-15 साल पहले, हेलिकॉप्टर को ऐसे जांचते हैं चुनाव आयोग वाले, बैग, पर्स, मुख्यमंत्री हो, कोई हो, सब के जांच होती थी, लेकिन यहां तो अभी अजीव सी स्थिती है, एक प्रदेश क मुख्यमंत्री इतना गंभीर आरोप लगा रहा है, तुरंत इनको बगेल साब के इस आरोप पे कारवाई करनी चाहिए, पवन जी अभी आपने आरोप लगाया कि इडिक सारी कारवाईयां जो है कांगरसासी तराज्यों में होती हैं, उसी क्रम में आज 36 गड़ में भी दो सुनो, वो वाली मुद्रा में आजाते हैं, जो तम घोटू हवा है दिल्ली में, जो सांस जिन्दी की छीन रही है, लेकिन केजरिवाल साब मदप्रदेश में कहते हैं कि जो दिल्ली की जनता ने करिश्मा कर तिखाया हम आदमी पार्टी के लिए और पंजाब की जनता ने, वो मदप्रदेश की जनता से मैं आपील करता हूँ कि करिए, तो ये करिश्मा है दिल्ली की, अब तो कमीज सफेद रहती नहीं है दिल्ली में, तो ये भी नहीं कह सकते, मेरी कमीज तुम्हारी कमीज से सफेद गया है, हमने वो दौर देखा था, जब एक घंटे में सफेद कमीज काली हो जाती दिल्ली में की सड़कों पर, शीला दिख्षेज जी मुख्यमंत्री थी, प्रभावी कदम उठाए गया, और उस वक्त के विपक्ष ने भी काफी साथ दिया, ऐसा नहीं की नहीं दिया, हम सब साथ देने को तयार है, आप लोग बैठिये, शुरू तो करिये कोई प्रभावी कदम उठाने की दिशा में कुछ तो करिये, यही हमारी उनसे आग रहे, अगर उनको ऐसा है, तो कल बात होई जवाब देए, इसमें बार-बार क्यों, रिपीट क्यों करवाते हो, कुछ भी पूछना, और भी पूछ लीजे, फिर फ्लाइट लेनी है, तो भागना है, भारती जनता पार्टी को हम अपने तमाम स्टेटमेंट भेज़ देते हैं, उनको समझ में आ जाएगा, लेकिन हम ये जरूर जानते हैं, कि अलग-अलग तरीके से इस देश के मुद्दों से ध्यान कैसे बटाया जाए, इसकी एक ट्रेनिंग वर्क्शॉप भारती जनता पार्टी को देनी चाहते हैं, हम भी सीखना चाहते हैं, बड़ी बखू भी आप ध्यान बटाने का काम करते हैं, आईए ना, सिलिंडर की कीमत पर आईए ना, दिल्ली की पॉलुशन पर बात करिये ना, महंगाई पर पूरी बात करिये, बेरोजगारी पर बात करिये, महिला सुरक्षा पर बात करिये, क्यों मुद्दों से ध्यान हटाते हैं, जाती जंगरना पर बात करिये, आप मोधी जी कल 36 गड़ गए, इनकी स्क्रिप्ट राइटर भी मुझे लगता है, अब ठक गया है, मेरे को गाली देदी, अरे आप OBC है, आपको गाली देदी, ये क्या मुद्दा है, OBC कि हमने तो आपको जाती जंगरना की मांग की उस पर जबाब क्यों नहीं देते, ये सब सवालों से बचने का एक ही रास्ता है, लेफ्ट हाथ क्या कर रहा है, उसकी तरफ आपका ध्यान कर देंगे, आपका ध्यान यहीं रहेगा, इधर से एरपोर्ट बेज देंगे, पोर्ट बेज देंगे, तो हमेशा राइट हाथ जो कर रहा है, वो मत देखिए, लेफ्ट में क्या चल रहा है, वो देखिए, कौन सांपो का व्यापार करते है, यह अब अच्छा मैंने सूचा आपने जो बाजय पाका नाम लिया थे, कि इस पर कारवाई होनी चाहिए लेकिन सवाल यह उठता है कि ऐसे लोग आईड़ा है कि एम स्टेट के सीम प्रॉपर रेली करते हैं तो यह सवाथ हो तो आप खटर जी से पूछिए कि जो जहर का व्यापार करते हैं सांपों का व्यापार करते हैं वो उनको इतने प्रिय क्य होई थी इन ही लोगों से पूछे ना कि जो सांपों का व्यापार करते हैं वो आपको इतने पसंद क्यों आते हैं पुछे इंसे मुझे भी पताईए क्या जवाब देते हैं फिर आपको कहीं और ले जाएंगे इस राइल विस्राइल कुछ बात करने लग जाएंगे उनको सूलिए इस पर भी जवाब दीचे सब्सक्राइब इस पर आप नोट ब्याइख सब्सक्तम आरफ टेलंगानाchu Now KTR has responded to all the claims which are being made by the Congress party and he has called Revundley as well as marine raad Bundic Obviously he will do what he's his master's voice His Master is sitting in Delhi So whatever the master will say he will also repeat but he doesn't realize all these scripts are outdated they are gone they should come up with new script writers and delangana has a very rich culture of script writing they should just borrow from the film industry if they don't have their own script writers I don't know what I've seen in this regard I don't have to think about it so why don't I do this now our attention is on the five kings of kings